आज हैं हमारे साथ Actor, Producer & Writer DHEERAJ SARNA। इन्होंने kahani Ghar Ghar Ki, Kutumb, Kahi tou hog, जोधा अकबर जैसे अनेकों सुपरहिट टेलीविज़न धारावाहिक लिखे। वहीं Kis Kis Ko Pyar Karun, Koi Aap Sa जैसी चर्चित फिल्में भी लिखी। इसके साथ साथ इन्होंने थपकी प्यार की, एक आस्था ऐसी भी, बेलन वाली बहू और मैं मायके चली जाऊंगी जैसे सुपरहिट टीवी सीरियल्स प्रोड्यूस भी किए। Sir, PEP TALK WITH RAHUL SOOD में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much.
मैं आपको Actor कहूँ, Producer कहूँ या राइटर कहूँ?
यार सब कह सकते हो, मतलब अमर अकबर एंथनी कह सकते हो।
<laughs>
मतलब हाँ, मतलब एक ही फील्ड के सब कुछ है तो हाँ सब कुछ थोड़ा थोड़ा कर लेते हैं।
तो शुरुआत जो आपकी हुई वो बेसिकली एज एन Actor आपने बॉम्बे में?
हाँ, मतलब घर से निकला तो मैं Actor बनने ही था। मतलब Jaipur में थिएटर किया करता था, तो प्लेस किया करता था। तो फिर कुछ मेरे मित्र थे जो बॉम्बे जा रहे थे उस टाइम, तो मेरी ग्रेजुएशन हुई थी, तो वो बोले कि तुम भी चलो एक साल चलो ट्राई करो। तो वो एक साल के लिए जो गया था तो आज 25 साल तो हो गए। तो फिर Acting से फिर लेकिन कहाँ वक्त का क्या हुआ कि Writing भी साथ में जुड़ गई,
हाँ, बेसिकली ये हैंड इन ग्लव ही हैं, जो क्रिएटिव लाइन है वो।
साथ ही है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
मतलब मुझे मेरी Acting ने हेल्प की है लिखने में। लोग बोलते हैं कि जब मैं किसी को नरेशन देता हूँ तो लोग बोलते हैं कि यार राइटर है बड़ा अच्छा नरेशन देता है, तो मैं बोलता हूँ कि नहीं भाई Actor है जो ठीक ठाक लिख लेता है।
<laughs> बिल्कुल ठीक है।
तो वो है।
अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जैसे आपकी शुरुआत बर्थ प्लेस कहाँ से हुई और फिर जब इस मुकाम तक आप पहुँचे हैं तो बीच में आ,
यार मतलब पैदा मैं यहीं इस खूबसूरत शहर Jaipur में ही हुआ हूँ। पढ़ाई लिखाई बचपन सब यहीं का है, तो ग्रेजुएशन भी पोस्ट ग्रेजुएशन भी सब यहीं अपना कॉमर्स कॉलेज राजस्थान यूनिवर्सिटी से हुआ। उसके बाद बॉम्बे पहुंचा हूँ अपने कर्मभूमि में।
तो आपको कब लगा कि आप Actor, Acting प्रोफेशन को परस्यू करना चाहते हैं? मतलब कौन सी एज में आपको ऐसा लगा?
यार मुझे कभी नहीं लगा ऐसा <laughs> कि मैं करना चाहता हूँ। मैं ऑनेस्टली मतलब बहुत दोस्तों यारों वाला आदमी था। कुछ होते हैं ना कि ये दोस्त अगर क्रिकेट खेल रहा है तो मैं भी क्रिकेट खेलता हूँ, तू फुटबॉल खेलेगा तो मैं भी फुटबॉल। तो मैं Acting बचपन से प्लेस किया करता था। मुझे बड़ा आनंद आता था कि मैं कभी राजा बनाऊँ, कभी वो बनाऊँ, कभी पुलिस वाला बनाऊँ, तो वो करता रहता था। फिर जवाहर कला केंद्र में रविंद्र मंच पे कुछ नाटक वगैरह किए, वो भी बड़ा मज़ा आता था। इसको प्रोफेशन बनाऊंगा ये नहीं सोचा था। पढ़ाई में मैं ठीक ठाक था, तो हमेशा ये था कि भाई बच्चे ने कॉमर्स ली है तो सीए बनेगा या एम, कुछ एमबीए करेगा, वही नौकरी करेगा, यही दिमाग में था। फिर किसी एक दो मित्रों ने जो बम्बई जा चुके थे उन्होंने बोला यार तुम क्यों नहीं आते हो, प्लेस तो करते हो ना, आओ एक साल देखो रह के। मैंने कहा अरे अपने यार कहाँ इतना बड़ा शहर, अपना Jaipur बहुत प्यारा है यार। तो बोले एक बार आके तो देखो।
तो पता नहीं था कि वो डेस्टिनी थी या क्या था, तो कि मैं वो गया और वहाँ जाके फिर चीज़ें होने लगी, फिर Acting शुरू हुई, छोटे रोल किए, कुछ अच्छे रोल किए, करते करते करते, और फिर बालाजी से जुड़ा हुआ और फिर राइटिंग भी साथ में आ गई।
तो बालाजी के साथ तो आप पिछले 20 साल से लगातार लिखते आ रहे हैं, तो कैसा एक्सपीरियंस है, how is it working with them?
हाँ, बीस साल। Balaji मेरे लिए मतलब आप कहते हैं ना, हर इंसान की ज़िंदगी में कोई एक शख्स आता है, कोई एक जो आपकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट होता है, तो मेरे लिए वो बालाजी था। मतलब मैं Acting से ऑलमोस्ट रोल कर रहा था, कभी कोई दो दिन का रोल, चार दिन का रोल, कभी कोई राजा का रोल, कभी कोई दोस्त का रोल। तो शुरू में तो अच्छा लगता है घर वालों को भी, अरे वो हमारा बेटा आ रहा है, हमारा बेटा आ रहा है, वो देखो वो देखो, सारा सब घर वाले साथ बैठ के देख रहे हैं। लेकिन एक दो साल के बाद सबको लगता है इनका बेटा क्या वही छोटे रोल में कहीं खड़ा होगा और वही डॉक्टर बना होगा, ये बना होगा। तो फिर मुझे भी तीन चार साल बाद लगा कि यार कहीं पहुंच नहीं पा रहे अपन इससे, और जित उतना ही कमा पा रहे हैं जितना खर्चा होता है अपना। और तो ऐसा लगता था यार पढ़े लिखे ठीक ठाक हैं अपन, यार ये लाइफ ऐसे चलेगी तो थोड़ा मज़ा नहीं आ रहा। तो ऐसा लगा कि वापस चलते हैं। तब तक वापस आने का स्कोप था, बिकॉज मैं तेईस चौबीस साल का रहा हूँ, तो मैं पढ़ाई में भी ये था कि अभी अपन सीए का भी ट्राई कर सकते हैं और एमबीए भी का भी कर सकते हैं और कुछ बन सकते हैं। तो वापस आने का बन रहा था कि चलते हैं। तो एक टीवी था, सोच रहा इसको बेच देंगे, और एक पंखा है इसको बेच देंगे, चटाई वटाई है जिसको पूरा हिसाब लगा लेते सब बेच के छः आठ हज़ार रुपये आएंगे, इतने ही लेके अपन आए थे, इतने ही लेके वापस चले जाएंगे, तो जीरो बटा जीरो हो जाएंगे। ऐसा चल रहा था। तो फिर मेरे एक दोस्त ने जो किसी एक शो में मेरे साथ शूटिंग Acting करता, उसने बोला यार बालाजी में ना कोई डेली सोप बन रहा है तो लिखेगा, क्योंकि मैंने शूटिंग के दौरान उसको बताया, उसको मेरा सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ा पसंद था। तो उसने बोला तू लिखता है कि? मैंने यार दोस्तों के लिए जयपुर में कभी कभी यार प्लेज लिख देता था और इम्प्रोवाइज प्ले करता हूँ, तो लिखने का नेक तो है। तो उसने बोला कि तू लिखेगा बालाजी का डेली सोप? मैंने कहा डेली सोप थोड़ी यार, तो यार मतलब कोई कॉमेडी वॉमेडी हो तो बात कर। बोला ट्राई तो करना, वापस जाने की तो आगे नौबत। तो मैंने कहा यार मरता क्या नहीं करते, ऑप्शन ही कुछ नहीं है। तो मुझे पहली बार मैं जी, जितेंद्र के बंगले पे गया। अब मेरे लिए वो जीतू जी हैं, उस टाइम वो मेरे लिए फिल्म स्टार जितेंद्र हुआ करते थे। तब बालाजी का क्योंकि सास भी कभी बहू शुरू हुआ था और वो अच्छा चलने लगा था, तब हुए होंगे उसके कोई पचास साठ एपिसोड, और kahani Ghar Ghar Ki बन रहा था। तो कहानी के लिए एक बड़े राइटर थी, उनके साथ दो राइटर और ढूंढे जा रहे थे जो नए हों, उसके लिए मुझे बुलाया गया था। तो मैं पहली बार जीतू जी के बंगले में उनके बेसमेंट में पहुंचा और वहाँ वेट करता रहा, वो राइटर आएगी नहीं आएगी। तो वो बड़ा मज़ेदार इंसिडेंट है। तो मैं बेसमेंट में वेट कर रहा था कि अभी वो जो राइटर हैं जिन्होंने बुलाया है तो वो आएंगी और मिलूंगा। तो इतने में ऊपर से एक ऊपर मर्सिडीज आके रुकी। तो अब मुझे लगा कि मर्सिडीज रुकी है तो जीतू जी आएंगे, अपन तो जयपुर से आए हुए, अपने को जितेंद्र को देखा ही नहीं। तो मैंने कहा इनको देख तो लूँ सर को कि एक बार आया ही हुआ हूँ जब तक राइटर आएगी। तो मैं बेसमेंट से धीरे से निकल के बाहर आया कि देखता हूँ जीतू जी देख, स्टार को सामने से देखना है उनके बंगले में। तो मैं बाहर आके झांकने लगा तो वो जीतू जी नहीं थे और वो शोभा जी थी, और शोभा जी गुस्से में थी। तो किसी से अपने स्टाफ को कुछ डांट रही थी, तो डांटते उनकी नज़र गई कि कोई झांक रहा है नीचे बेसमेंट में से। तो उनकी नज़र बोली कौन है वहाँ, कौन सुन रहा है मेरी बातें। तो मैं तो वापस भागा अंदर नीचे बेसमेंट में, और मैंने कहा ये कहाँ फंसा मैं। तो मैं जाके नीचे बैठ गया, नीचे उनका एडिटिंग वेडिटिंग का कुछ था।
इतने में एक आदमी आया और बोला कौन था नीचे, ऊपर कौन आया था? तो मैं डरा हुआ, मैंने मैं आया था। क्या कर रहे थे ऊपर? मैंने नहीं सर, मैं तो वो राइटिंग के लिए बुलाया मुझे, और वो मेरे को लगा जीतू जी आए होंगे तो मैं देखने के लिए। बोला कभी ऐसे बात नहीं सुनना उनकी। मैंने नहीं, मैं नहीं सर, मेरे को सुननी नहीं, मैं तो <laughs> ऐसे ही आया था। उनकी गाड़ी गई <clears throat> और मैं वहाँ से निकला और मैं तो भाग लिया वहाँ से। मैंने गुरु अपने को नहीं बनना राइटर वाइटर, वो बड़ी राइटर आएगी जब आएगी। फिर मैं निकला तो उसका फ़ोन आया राइटर का जो थी हमारी, उन्होंने बोला कहाँ हो? मैंने मैडम मैं तो आ गया, मैं तो <laughs> अभी डांट खा गया हूँ, मैं तो निकल लिया। अरे नहीं नहीं ऐसा नहीं, तुम आओ ऑफिस आओ, ऑफिस आओ। फिर मैं ऑफिस गया बालाजी के, नई बिल्डिंग बनी थी उनकी, वहाँ उन्होंने मुझसे कुछ सीन वीन लिखवाए एक दो, उनको अच्छे लगे। फिर एकता जी से मिलवाया। फिर उस टाइम पे क्या है, मैं गया, जैसे मैंने बताया मैं एक्टर बनने गया था, तो मेरे बॉडी वॉडी मैंने पूरी एकदम, उस टाइम का मैं सुनील शेट्टी हुआ करता था। तो एकता जी ने देखा, बोले तुम राइटर हो, इतनी मसल्स वाला राइटर मैंने कभी देखा नहीं है। मैंने मैं वैसे तो एक्टर हूँ, मतलब लिख लिख भी लेता हूँ। तो उनको काफ़ी अच्छा लगा, क्यूट लगा। और मैं उनसे पहली बार मिला तो मेरे को पसीने भी आ रहे थे। तो बोली मेरे एसी फुल है, तुमको पसीने आ रहे हैं। मैंने कहा पता नहीं अब डर के मारे आ रहे हैं क्या है। तो उनको मैं काफ़ी क्यूट लगा और उनको फिर मेरी राइटिंग अच्छी लगी। तो मुझे ना kahani Ghar Ghar Ki से वहाँ से राइटिंग का सफ़र शुरू हुआ और मेरे को हर महीने पैसे आने लगे। और अच्छी बात यह कि जो लिखता था वो शूट होता था और टेलीकास्ट होता था और वो हिट था सब। तो एक फीलिंग बहुत अच्छी थी कि यार जो काम हो रहा है वो कहीं आ रहा है।
करेक्ट,
मतलब लिखने वालों का काम ऐसा होता है, लोग लिखवाते रहते हैं, फिर कभी वो बनता नहीं है, कभी पैसे नहीं देता है। तो बालाजी वाज द प्लेस जहाँ अच्छा काम, क्वालिटी काम, और एकता कपूर जो है वो अपने आप में एक स्कूल है। तो मतलब लिखना भी था, साथ में उनसे सीखना भी था कि यार ये मतलब हम तो चलो मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, ये इतने बड़े स्टार की बेटी हैं और इनको मिडिल क्लास वैल्यूज़ का इतना पता है, इतनी चीज़ें ये जानती हैं और इतना अच्छा इनका सेंस है, तो वो अपने आप में एक स्कूल था। तो फिर वो बालाजी की दुनिया में पूरा मैं रम गया कि वहीं खाना पीना, सोना, लिखना, एक शो दूसरा शो, वहाँ से मेरी लाइफ का एक एक अच्छा दौर शुरू हुआ कि एक स्टेबिलिटी मिली मुझे।
एक टर्निंग पॉइंट था।
हाँ बिल्कुल, अगर मैं कहूँ कि मेरा तो वो टर्निंग पॉइंट था कि मैं वहाँ रुक गया उस पॉइंट पे। तो वहाँ से मेरा राइटिंग का सफ़र शुरू हुआ, एक्टिंग के साथ साथ कह लो या मेनली राइटिंग शुरू हो गई। फिर ये भी हुआ कि मैं लिखता था तो मेरे को एकता जी को पता था कि ये एक्टर है, तो मैं उनसे हमेशा बोलता था कि रोल, तो वो कहती थी लिखना तो तेरे को छोड़ने दूंगी नहीं मैं, रोल तेरे को जो करना तू कर ले, पर राइटिंग छोड़ के करने बोलेगा तो मैं नहीं दूंगी तेरे को। मेरे को वो चाहती थी कि मैं राइटिंग, उनको मेरी राइटिंग बहुत पसंद थी, तो मैंने साथ में रोल भी किए, Kutumb में रोल किया, कसौटी में किया, बहुत सारे शोज़ में किए, साथ साथ में चलाता रहा, बट फाइनली राइटिंग का थोड़ा पलड़ा भारी होता रहा।
तो आपने सीरियल्स भी लिखे हैं, खूब सारे फिल्में भी लिखी हैं, इसको आप कैसे देखते हैं? मतलब how different is like film writing from serial?
यार फिल्म राइटिंग थोड़ा सा डिफ़िकल्ट तो डिफ़िकल्ट भी है, डिफरेंट भी है।
आ, लेकिन फिल्म का एक अलग मज़ा है। सीरियल में क्या है कि आप कितना भी अच्छा लिख लो, सीरियल अखबार की तरह है, जैसे आएगा तो गरम गरम बड़ा मज़ा आता है, आँख खुलते मन करता है प्लीज़ देख दे दो, अखबार के बिना तड़प होती है, पढ़ने के बाद दोबारा देखने का मन नहीं होता। तो सीरियल का वो है, शेल्फ लाइफ नहीं है। फिल्म लेकिन अगर आपने एक बार अच्छी बना दी तो वो आपकी शायद आपके बच्चे भी देखेंगे, आने वाली कई पीढ़ियाँ भी देखेंगी, रिपीट वैल्यू है।
रिपीट वैल्यू है।
और फिल्म की राइटिंग जो है वो वो मतलब एक लंबा प्रोसेस है। सीरियल में क्या है, आज अभी लिखना है, तीन घंटे में लिखना है, उसी में जितना अच्छा लिख सकते हो लिखना है। फिल्म में आपके पास वक्त है, चार महीने छः महीने एक साल लगेगा, और इत्मीनान से मीटिंग्स होंगी, बनाई जाएंगी, तो वो लंबा प्रोसेस है। तो उसके लिए पेशेंस भी काफ़ी आपको चाहिए कि भाई आज जो काम शुरू किया है उसको आने में शायद दो साल लग सकते हैं। सीरियल तो आज लिखा और कल देख लो आप, तो बिल्कुल मीडियम अलग है। तो
एक जो आम पब्लिक के लिए मैं एक जो कंफ्यूजन रहता है, बट जो यंगस्टर्स होते हैं उनके एक दिमाग में कि हम लोग अक्सर देखते हैं कि story, screen play and dialogues ये अलग अलग फैब्रिकेशन होने लग गया।
राइट,
पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। अगर हम फिल्में देखें पुराने ज़माने की, वो एक ही जना सारी चीज़ें लिखता था।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सलीम जावेद ने अगर फिल्म लिखी है तो उन्हीं का है सब कुछ।
बिल्कुल बिल्कुल। अब ये जो फैब्रिकेशन है इसको आप कैसे समझाएंगे, मतलब अगर मैं पब्लिक को समझाने की बात करूं तो?
यार वो मैं बताऊँ, वो इसलिए हुआ क्योंकि ना ये मेरे ख्याल से डेली सोप आने के बाद ज़्यादा हुआ। एक फिल्म बना रहे हो आप तो वो क्या है, एक फिल्म बन रही है इसमें बहुत सारा, जैसा मैंने बताया, टाइम है, सब कुछ है। लेकिन जब आप सीरियल बना रहे हो तो आपको हफ्ते के पाँच एपिसोड देने हैं। तो अगर मैं अकेला स्टोरी स्क्रीन पे डायलॉग करूंगा तो मैं एक पॉइंट पे एग्जॉस्ट हो जाऊंगा। तो वो काम बांटने वाली बात है कि मतलब अगर उसको मैं बोलूँ कि भाई घर में खाना मम्मी अकेले बना रही थी, पर अब ये हुआ कि मेहमान अगर पच्चीस मेहमान एक दिन के लिए आए तो बात अलग है, लेकिन अगर वो महीने भर के लिए आए हैं तो थोड़ा थोड़ा बांट लेते हैं यार कि भाई रोटी बेल तू दे, सेक मैं दूंगी, घी तू लगा देना, काम एक ही है, बन तो रोटी ही रही है। वो पहले मम्मी अकेली कर लेती थी कि बेल भी दी और सेक भी दी और घी भी लगा दिया। अब ये हो गया पच्चीस मेहमान है तो थोड़ा हेल्प तू कर दे, तो उसी को आपने डिवाइड कर लिया ताकि स्टोरी वाले का थोड़ा सा बर्डन कम हो जाए, स्क्रीन प्ले वाले का कम हो जाए, डायलॉग का कम हो जाए, और आपको क्वांटिटी बहुत देनी है बिकॉज आपको महीने के बीस पच्चीस एपिसोड देने हैं, तो वो प्रेशर कम करने के लिए वो किया गया काम।
तो स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलॉग में डिफरेंस क्या है?
यार स्टोरी तो सिर्फ एक थॉट है कि मतलब एक तो ब्रॉड स्टोरी हो गई कि भाई अगर मैं वैसे बोलूँ कि फिल्म के हिसाब से बोलूँ कि भाई अमिताभ बच्चन की दीवार है तो भाई दो भाई हैं, उनकी माँ है, माँ ने पहले ऐसे स्ट्रगल की है, फिर उसके बाद में दोनों भाई बड़े होते हैं, एक भाई बिगड़ जाता है, ये ब्रॉड स्टोरी हुई। आगे जाके एक भाई गुंडा बन गया, एक भाई पुलिस ऑफिसर बन गया, ये बड़ी स्टोरी हुई। अब उसी स्टोरी को अगर आप बांटोगे कि भाई सीन वाइज क्या होगा, तो स्टोरी मेरी शुरू यहाँ से होती है कि इस गांव से शुरू हुई या इस शहर से शुरू हुई। अब उस शहर में मैंने ये देखा कि दो भाई छोटे हैं, वो हाथ पकड़ के जा रहे हैं, तो वो उनका वो सीन वाइज बटना शुरू हुआ। फिर एक ने उसको स्क्रीन पे बनाया कि भाई आपने तो प्लेन स्टोरी बोली है, मैं इसको थोड़ा सा ट्विस्ट देता हूँ।
मैं इसको अलग तरह से दिखाता हूँ कि मैं सीधा गांव से नहीं दिखा रहा हूँ, मैं दिखा रहा हूँ कि आज एक भाई ने दूसरे भाई को अरेस्ट किया है और लोग सोच रहे हैं ऐसा क्यों हो रहा है, तो मैं फ्लैशबैक में जा रहा हूँ कि पहले ये दोनों भाई बच्चे हुआ करते थे। तो वो स्क्रीन पे वाले ने दिमाग लगाया कि आपका सामान तो यही था भाई, आपने मुझे पंद्रह चीज़ें दी थी, मैंने सजा दिया कि ये यहाँ होना चाहिए, ये यहाँ, ये यहाँ, आपका ही सामान है।
मतलब जब पब्लिक उसको स्क्रीन पे देखेगी तो वो कैसी दिखेगी,
कैसा कि आपका इंटरेस्ट बना रहे। तो वो स्क्रीन पे वाले का काम होता है कि उसमें और इंटरेस्ट कैसे बना रहे, और इंटरेस्ट कैसे। और डायलॉग वाले का काम है कि हर किरदार को एक जुबान देना, कि राहुल की जुबान अलग है, धीरज की अलग है, इनकी अलग है, तो सबकी एक जुबान अलग है। अमिताभ बच्चन अलग तरह से बात करेंगे, शशि कपूर अलग बात करेंगे, अमरीश पुरी अलग बात करेंगे, तो उनको जुबान देना, वो, वो जो सुनने में भी मज़ा आए, किरदार किरदार लगे, तो वो डायलॉग राइटर का काम है कि डायलॉग क्या होगी जो लोगों को लगे यार क्या बोला भाई, कितने आदमी थे और होली कब है, और that was the magic of dialogue कि वो जो लाइनें हैं वो स्टोरी में नहीं आएंगी। बात तो इतनी सी है भाई, कितने आदमी थे, सरदार तीन थे, फिर भी आ गए, बात तो इतनी सी थी, लेकिन वो डायलॉग, वो डायलॉग जो है ना कि कितने आदमी थे, तो वो अपने आप में आपको एक पंच दिया गया उसको ना।
इस तरीके से बोला। जैसे आप Actor भी हैं और राइटर भी हैं, तो आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं कि जैसे आपका लिखा हुआ डायलॉग या अगर आप किसी और का लिखा हुआ डायलॉग बोलेंगे तो एक Actor को उसमें अपना इनपुट देना पड़ता है या देना चाहिए या नहीं देना चाहिए?
इसमें दो, दो तरह के स्कूल चलते हैं। मतलब जैसे अगर मैं अभी बात करूं बच्चन साहब की, तो बच्चन साहब हमेशा बोलते हैं कि मैं राइटर का Actor हूं, डायरेक्टर का Actor हूं, मुझे जो दिया गया मैं उसको जितना अच्छा कर सकता हूं उतना अच्छा करूंगा। तो एक वो स्कूल है कि उनको राइटर बहुत अच्छे हैं, उनको जो लाइन दी गई थी तो उतना उन्होंने बहुत बढ़िया वो करते हैं, वो उनकी बड़ी बात। कुछ एक नए अभी आए हैं जो जैसे डेविड धवन गोविंदा हुए, वो बोलते हैं कि आप इम्प्रोवाइज़ कीजिए, तो वो, वो Actor को खुला छोड़ते हैं।
इम्प्रोवाइज।
उसका जॉनर भी अलग होता है फिल्मों का, जहाँ पे इम्प्रोवाइजेशन की गुंजाइश है। कुछ फिल्में या कुछ किरदार या कुछ चीज़ें ऐसी होती है जहाँ पे आपको राइटर ने बहुत सारी मेहनत कर ली है भाई, रिसर्च कर ली है, तो वहाँ पे आपको वही बोलना है जब तक कि आपका पर्सनल कुछ ज्ञान ना हो तो आप डिस्कशन कर लें। कॉमेडी हुआ, कुछ और हुआ, तो वहाँ Actor अपना बोल सकता है कि यार ऑन द स्पॉट क्या बन सकता है, तो वहाँ वो चीज़ें थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती हैं।
एज अ Producer आपके दो सीरियल्स ऑन एयर।
मेरे चार शो मैं बना चुका हूँ।
ओके,
अ, मेरा पहला शो था थपकी प्यार की, कलर्स टीवी पे था। सेकंड फिर मैंने एक आस्था ऐसी भी बनाया जो स्टार प्लस पे दोपहर को आता था। फिर उसके बाद बेलन वाली बहू बनाया कलर्स पे। फिर अभी लास्ट मेरा शो था मैं मायके चली जाऊंगी सोनी टीवी पे। तो चार शो मेरे हो चुके हैं अभी।
पिछले 20 सालों में राइटिंग को कैसे बदलते हुए देखा आपने?
यार राइटिंग बदली है, काफ़ी बदली। इसका मैं एग्जांपल दूंगा कि अभी लॉकडाउन में महाभारत एक टाइम था, हमारे सीरियल चल रहे थे सारे के सारे लाइन से, सब कुछ रुका और एक रामायण महाभारत वापस शुरू हुई।
और मेरे ख्याल से हर घर में वो देखी गई वापस, जो कि आज से शायद पैंतीस साल बत्तीस साल पहले बनी थी। उनमें ना इफेक्ट थे, ना उनका कोई प्रोडक्शन वैल्यू ऐसी कोई कमाल थी, ना उनमें कोई गिमिक्स थे, ना एज सच कोई बहुत फिल्मी सितारे थे। लिखाई थी, लिखाई जो आत्मा थी वो वो आत्मा ने हमेशा जोड़ा है कि अगर बत्तीस साल बाद भी कोई चीज़ वापस देखी जा रही है, इसका मतलब कुछ जादू तो है। तो आज की राइटिंग में वो जादू डेफिनेटली मिसिंग हो रहा है, बिकॉज ऑफ इतना सारा बनने लगा है कि पहले एक महाभारत हफ्ते में एक दिन आती थी, तो उसके लिए डॉक्टर राही मासूम रजा को उतना वक्त मिलता था, उतना उनके पास रिसर्च होती थी, पढ़ना लिखना होता था, सब होता था कि वो उस क्वालिटी तक। आज क्या है, हर दिन एक एपिसोड आ रहा है, तो अब तो आपका वो ट्वेंटी ट्वेंटी हो गया है कि इसी बीस ओवर में आपको मारना भी है, बचाना भी है, सब करना है। और तो टेस्ट मैच और वो वाली बात है कि अब जैसे
क्रिएटिविटी को कहीं ना कहीं मतलब
थोड़ा सा राइटिंग में बोलूंगा मतलब है थोड़ा सा मतलब उतनी अच्छी जो पहले के होता था उसके मुकाबले अभी भी कई लोग अच्छा काम कर रहे हैं डेफिनेटली। पर टीवी में जहां तक बात है, टीवी में एक पॉइंट के बाद क्या होता है, डेडलाइंस बहुत ज़्यादा है, उसी में अच्छा काम कर देना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। वो लोग कर रहे हैं, बहुत अच्छा ही कर रहे हैं, लेकिन हाँ चीज़ें बदल रही हैं। और दूसरा टीवी की बात है कि पहले जो टीवी था वो हमारे लिए टीवी भी नया आया था, तो हमको जो भी दिखा दो हमें खुशी होती थी, अच्छा लगता था। हम चित्रहार तक भी देखते थे और हम चौपाल भी देख लिया करते थे, हम सब देख लेते थे, बिकॉज हमको हमारे टीवी बड़ा था कि यार अरे वाह इसके अंदर कुछ हो रहा है।
कृषि दर्शन सब देखते थे।
अब क्या है, वो टीवी को देखते हुए हमको कितने साल हो गए, पैंतीस चालीस साल होने को आ रहे हैं, तो अब कंपटीशन बढ़ रहा है, अब पूरा दुनिया में चीज़ें बदल रही है, हर पल जनरेशन बदल रही है, तो वो उसके साथ साथ राइटिंग बदल रही है और फास्ट हो रही है, fast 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 fast. तो वो है मतलब ठीक है, ज़माने के साथ चल रहे हैं।
आपको क्या लगता है कि बॉम्बे के अंदर कॉन्टैक्ट्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं? जैसे लोग नेपोटिज्म की भी बात करते हैं आ, हमारी फिल्म इंडस्ट्री के अंदर, तो आप उसके बारे में आपके क्या व्यूज़ हैं?
यार नेपोटिज्म मतलब मैं पर्सनली मुझे ना तो ऐसा कभी कुछ झेलना पड़ा है ना, क्योंकि देखो मैं अपने अनुभव से बोलूँ, मुझे मेरे टैलेंट से काम मिला और मैं आज तक जहाँ जहाँ भी पहुँचा हूँ, थोड़ा बहुत जो भी मैंने किया है वो अपनी जितनी मेरी क्षमता थी, जो मेरे अंदर काबिलियत थी, उसी से ही पहुँचा हूँ। बाकी एक एक कंफर्ट लेवल ज़रूर होता है कि अगर आज मुझे बालाजी के साथ मैंने काम शुरू किया, मुझे उनका काम अच्छा लगा, उनको मेरा काम अच्छा लगा, मुझे उनका तरीका अच्छा लगा, तो हमारे कंफर्ट जोन बन गया। तो उस कंफर्ट जोन में हमेशा होता है कि यार कोई काम आ रहा था, आप पहले अपने आदमी से पूछते हो कि यार मेरा तो मैं तुम्हारे साथ कंफर्टेबल हूँ, तुम मेरी बात समझते हो, वो वाला है। बाकी नेपोटिज्म अब फिल्मों में और सीरियल में कितना ज़्यादा होता है वो मैंने अनुभव नहीं किया है।
तो एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मैं जो जानना चाहता हूँ आपसे कि जो यंगस्टर्स बॉम्बे जाना चाहते हैं, जो इस लाइन में कुछ करना चाहते हैं, उनको आप क्या एक PEP TALK देना चाहेंगे या क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
आ, यार बिल्कुल आना चाहिए। मतलब एक हमारा ज़माना था कि जब मतलब आजकल के यंगस्टर्स वैसे भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं, वेल रेड हैं, बिकॉज ऑफ इंटरनेट उनको सब कुछ पता है। आज पहले क्या होता था, हमें बम्बई जाके ही पता चलेगा कि वहाँ क्या हो रहा है। आज क्या आपके पास इंटरनेट है, आपके पास यूट्यूब है, आपके पास लाखों तरह की चीज़ें हैं जहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन है, कैसे होता है, कहाँ होता है, कौन सा स्कूल है, कहाँ जाके रहना है। तो आप पहले घर बैठ के ही पूरी तैयारी के साथ जा सकते हैं। और पहले क्या होता था, अगर मैं पच्चीस साल पहले की बात करूँ तो पेरेंट्स भी थोड़ा सा हिचकते थे कि अरे बम्बई नहीं यार बेटा, दुकान संभाल ले या फिर अपना पढ़ाई लिखाई कर ले। आज पेरेंट्स भी समझते हैं कि भाई ये एक अच्छा प्रोफेशन है, क्रिएटिव फील्ड है, तो पेरेंट्स भी काफ़ी सपोर्ट करते हैं। तो जो यंगस्टर्स को ये लगता है कि भाई हाँ मैं इस फील्ड में कुछ कर सकता हूँ, मैं जानता हूँ, मेरा मन है, तो पहले अपना थोड़ा ग्राउंड वर्क करें कि मतलब ऐसे ही मैदान में ना पहुँच जाए, थोड़ी तैयारी अपने शहर में करें। अगर आपको लिखने का शौक है तो पहले कुछ चीज़ें लिखें, कुछ जो अच्छा लिखते हैं उनको पढ़ें, उनसे कुछ मुलाकातें करें। Acting का शौक है तो अपना थिएटर करें, कुछ करें। उसके बाद वहाँ जाने के लिए बिल्कुल तैयार रहें, मतलब उसमें कोई झिझक और वो नहीं है। समंदर है और नए टैलेंट की बहुत ज़रूरत है, तो बिल्कुल जाएं, बिल्कुल काम करें और पूरे कॉन्फिडेंस से जाएं, कोई ऐसा कुछ वो दिक्कत वाली बात नहीं।
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। Thank you so much.
अरे सेम है, सेम है, thank you so much.